क्या वाकई हाफिज सईद मारा गया, जिंदा है या मर गया? और अगर उसे किसी ने जहर दिया तो वो कौन है, क्या है ये साजिश?
दो लोग जानते हैं, महाकाल और पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई, तीसरा कोई नहीं जानता। तो मान लो कि मर गया वो, तो जनाजा क्यों नहीं निकला? तुम OsamaBinLaden को नहीं बचा पाए, तुम इसको नहीं बचा पाए, फिर काहे का आईएसआई हो तुम? हो सकता हाफिज सईद ना हो, पाकिस्तान की आर्मी आईएसआई सब गेम खेल सकती है, एक कबूतर को चूहा, चूहा को कबूतर बना सकती है, वो कर दिया होगा। इतने लेयर्स को उसको पेनिट्रेट करके हाफिज सईद तक का पहुंचना, उसके खीर में जहर मिलाना इतना आसान तो नहीं है। भाई तुम्हारी कार पुरानी हो जाती है, टायर घिस जाता है तो नया टायर खरीदते हो ना, पुराना टायर फेंक देते हो ना, ये पुराना टायर है। आईएसआई ने इसको सलटाया। क्या आईएसआई इतनी बेवकूफ़ है कि फूड टेस्टिंग नहीं करती होगी?
नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन आतंकी हाफिज सईद मारा गया। पाकिस्तान में किसी ने जहर दे दी और वो आईसीयू में गया और वहां उसकी मौत हो गई। ये खबर सोशल मीडिया में पिछले दो दिनों से चलती आ रही है। पाकिस्तान की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया गया, ना ही हिंदुस्तान की तरफ से यह कहा गया कि इसमें हिंदुस्तान का कोई रोल है। बाकायदा हिंदुस्तान ने कहा कि इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है। बड़ा सवाल है कि एक तरफ हाफिज सईद आईसीयू में बंद था और हिंदुस्तान के डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम तो घुस के मारेंगे। प्रधानमंत्री मोदी इलेक्शन रैलियों में कह रहे हैं कि अब भारत बदल गया है, हम हिंदुस्तान के दुश्मनों को उनके घर में घुस के मारने की कैपेसिटी रखते हैं। इसलिए मामला थोड़ा पॉलिटिकल भी हो गया, थोड़ा पेचीदा भी हो गया है। सबसे बड़ा सवाल कि क्या वाकई हाफिज सईद मारा गया, जिंदा है या मर गया? और अगर उसे किसी ने जहर दिया तो वो कौन है, क्या है ये साजिश, इसका पर्दाफाश करेंगे मेजर जनरल SP Sinha साहब। आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहला सवाल स्ट्रेट, मारा गया या जिंदा है?
दो लोग जानते हैं इस सत्य को, महाकाल और पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई, तीसरा कोई नहीं जानता। हम लोग विश्लेषण कर सकते हैं, बुद्धि लगा सकते हैं, वॉर गेमिंग कर सकते हैं, अपने फौजी एक्सपीरियंस से कैलकुलेट कर सकते हैं शतरंज का काल चाल, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये कहना कि यही हुआ है, मेरा ख्याल अतिशयोक्ति होगी, सही नहीं होगा।
एक बात बताइए, आईसीयू में गया वो, जहर दिया गया?
एकदम एकदम। देखिए, ऐसे भी वो बीमार चल रहा था, आप टाइमिंग देखिए इस बंदे का आईसीयू में एडमिट होने का। भाई नॉर्मल बीमार था तो नॉर्मल पेशेंट की तरह रहता, एडमिट होता है। आईसीयू में क्या क्यों? क्योंकि ही is critically ill.
बहुत गंभीर तरीके से है। दो ही सिनेरियो है, या तो मर गया या जिंदा है तो बीमार है, आईसीयू में है।
या आईसीयू में पाक, जो पाकिस्तान का जो सिस्टम है आईसीयू का, हो सकता है कि ऑलरेडी डेड हो, अभी तक खबर उसको इसलिए नहीं पहुंचाया जा रहा है क्योंकि उसका पॉलिटिकल रेमिफिकेशन हिंदुस्तान में हो जाए।
करेक्ट, वही वही मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ। दो ही सिनेरियो है, पॉसिबिलिटी है, या तो मर गया या जिंदा है, बीमार है, आईसीयू में है। पहले आते हैं मरने पे। यदि वो मर गया तब तो पाकिस्तान की आर्मी जानती है कि मुशर्रफ ने क्या बोला था, he is our national hero, हमारा पाकिस्तान का नेशनल हीरो है हाफिज सईद। जनरल मुशर्रफ ने बोला था जैसे डिक्टेटर। तो जब तुम्हारा नेशनल हीरो है, अब सुभाष चंद्र बोस जी मान लो उनका अर्थी निकलता है तो पूरा देश आ जाता है पीछे, उसमें कोई बाबू जयप्रकाश नारायण, बाबू जगजीवन राम, सरदार वल्लभ भाई पटेल।
बिल्कुल। लेकिन एक बात तो कहना पड़ेगा, अगर वो जिंदा है तो ये जिंदा होने का एक तो सबूत आ गया होता और कोई ना कोई आकर के ये कहता कि नहीं वो बिल्कुल ठीक है। जैसे दाऊद इब्राहिम की मौत की खबर आती है तो दो चार घंटे में कोई ना कोई सामने आ जाता है, वो कह देता है कि नहीं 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 वो सही सलामत है, वो अभी मरा नहीं है।
पहले अभी मरने वाला मैं अभी एंगल का पूरा कंप्लीट नहीं किया हूँ।
राइट,
तो मान लो कि मर गया, वो मर गया तो जनाजा क्यों नहीं निकला? तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई को डर है कि यदि इसका जनाजा निकला तो इसका जो रेमिफिकेशंस होगा, जो प्रभाव पड़ेगा पाकिस्तान के अंदर, कि तुम अपने डीप एसेट्स को नहीं बचा सकते, तुम काहे की आर्मी हो, काहे का I S I S I हो, बोलते हो best intelligence agency in the world, तुम ओसामा बिन लादेन को नहीं बचा पाए, तुम इसको नहीं बचा पाए, फिर काहे का आईएसआई हो तुम? तो ये डर, तो चुपके से सलटा दो, हो सकता है वो गायब भी हो गया हो और जो बॉडी दिखाई जा रही है आईसीयू में हो सकता है हाफिज सईद ना हो। पाकिस्तान के आर्मी आईएसआई सब गेम खेल सकती है, एक कबूतर को चूहा, चूहा को कबूतर बना सकती है, वो कर दिया होगा, बॉडी रखा हुआ है कि हाफिज सईद है, हाफिज सईद है ही नहीं, वो तो
आपने आपने सही कहा, हाफिज सईद चूहा और कबूतर ही है, उसी कैटेगरी का व्यक्ति है ये।
उसी कैटेगरी व्यक्ति है। तो अब आते हैं कि नहीं जिंदा है, तो जिंदा है तो कहा जा रहा है कि स्लो पॉइजनिंग किसी ने किया है।
हाँ, ये ये कुछ लोग कह रहे हैं कि खीर में मिला दिया, कोई कुछ कर दिया।
हाँ हाँ हाँ, तो दो पॉसिबिलिटी है, या तो स्लो पॉइजनिंग किया या खीर में किसी ने कहा जी खीर में जहर मिला दिया गया, चलो दोनों मान लेते हैं। तो ये काम किया किसने? तो दो दो पॉसिबिलिटी है, या तो पाकिस्तान की आर्मी ने किया, आईएसआई ने किया, या फ्रेंड्स ऑफ इंडिया ने किया। तो हम पहले आते हैं पाकिस्तान आर्मी के आईएसआई पे, पहले हम ये कवर करते हैं कि क्यों आईएसआई, मुझ पे शक, मुझे मेरा शक आईएसआई पे क्यों जाता है?
हाँ, राइट,
जब वो नेशनल हीरो है तुम्हारा, पूरा आईएसआई और आर्मी का टोटल प्रोटेक्शन है ओसामा बिन लादेन की तरह, तो कितने कॉर्डन्स हो गए, outer outer most cordon, outer cordon, inner cordon, inner most cordon, चार चार पांच लेयर लेयर्स ऑफ कॉर्डन होगा। जैसे महाभारत में द्रोणाचार्य ने चक्रव्यूह बनाया था जिसमें अभिमन्यु मारा गया बेचारा। तो कितने लेयर्स को उसको पेनिट्रेट करके हाफिज सईद तक का पहुंचना, उसके खीर में जहर मिलाना, इतना आसान तो नहीं है, इतना आसान तो नहीं, असंभव नहीं है, लेकिन इतना आसान भी नहीं। ओसामा बिन लादेन को पेनिट्रेट करके नेवल सील ने उड़ा दिया, तो आसान तो नहीं। अब सवाल पैदा होता है कि कि दो ऑप्शन था इसके पास, पाकिस्तान आईएसआई के पास, शूट हिम डेड और या तो सोपलाइजिंग करो और सीन से हटा दो।
लेकिन वो सीन से क्यों हटाना चाहेगा आईएसआई?
बताता हूँ बताता बता उसके कई कारण हैं। पहला, वो अब बूढ़ा शेर, यदि शेर तो नहीं बोलेंगे, बूढ़ा चूहा बोलेंगे, बूढ़ा चूहा किस काम का? वो तो किसी काम का नहीं है, वो तो लाइबिलिटी है। मैनेजमेंट में सिखाया जाता है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। कोई फैसला लेने से पहले फ़ायदा क्या, गैर फ़ायदा क्या, फ़ायदा ज़्यादा है तो ले लो फैसला, गैर फ़ायदा है तो मत करो। वो एक लाइबिलिटी है पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई के लिए, चाहे एफएटीएफ की बात हो, चाहे उसकी इमेज की बात हो, यूनाइटेड नेशन।
और लाइबिलिटी इसलिए भी है क्योंकि ये जो पूरा lashkar-e-taiba या जमातुद-दावा जो पूरा का पूरा उसका संगठन चल रहा था वो सरकार के पैसे पे ही चल रहा था। एनजीओ के नाम पे उसे पैसे दिए जा रहे थे। अब पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है, आईएसआई के पास पैसा नहीं है, तो वो एक लाइबिलिटी तो वो बन रहा था कि भाई फिर हमें दो, नहीं तो फिर वो एक्स्ट्रा किलिंग्स करेंगे, फिर वो पाकिस्तान के ही दुश्मन बन जाएंगे। ये एक लॉजिक जो है समझ में आ रहा है।
दूसरा कि अब एसेट है ही नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकता, वो बेड रिडन है। तीसरी बात, उसके जितने टॉप कमांडर्स थे सब फ्रेंड्स ऑफ इंडिया ने सल्टा दिया, तो उसके तो बाजू कट कट चुके हैं, तो लड़ेगा कैसे? तो पाकिस्तान आर्मी को समझ में आ गया ये कोई काम का नहीं है, खाम खा हम हमको गार्ड लगाना पड़ता है, इतना पैसा खर्च करना पड़ता है, छवि भी खराब हो रही है, तो इसको सल्टा दो।
एफएटीएफ में जवाब भी देना होता है,
एफएटीएफ में एफएटीएफ में जवाब देना होता है, यूनाइटेड नेशन से प्रश्न उठता है, बार बार चीन को रिक्वेस्ट करना पड़ता है कि भाई वीटो कर दो, हिंदुस्तान मूव करता है कि ये तो है
माने कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में वो पाकिस्तान के लिए लाइबिलिटी हो गया।
लाइबिलिटी हो गया, तो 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 दूसरी बात, इस कंट्रोवर्सी से छुट्टी मिले, हाफिज सईद का चैप्टर क्लोज करो।
ठीक है
ये बार बार जो हिंदुस्तान कहता है दो हज़ार आठ दो हज़ार आठ हाफिज सईद वन सिक्सटी सेवन मारे गए, ये चैप्टर ही क्लोज हो, ही is no मोर। फिर जो यूनाइटेड नेशंस कहता है कि भाई हम हम श्योर है, यूनाइटेड नेशंस में किस तरह की भाषा इस्तेमाल करता है, हम श्योर हैं कि वो पाकिस्तान के कस्टडी में है, खाक कस्टडी में है, वो घूमता है फ्री होके, कोई कस्टडी वस्टडी नहीं है।
भाई, रैली करता है तो बाकायदा सरकार उसके लिए स्पेशल ट्रेन भेजती है।
करेक्ट, दो दो स्पेशल ट्रेन भेजी थी वहां पर और फंडिंग की थी।
राइट,
तो सवाल है कि पैसा खर्च हो रहा है, काम का कुछ है नहीं। भाई तुम्हारी कार पुरानी हो जाती है, टायर घिस जाता है तो नया टायर खरीदते हो ना, पुराना टायर फेंक देते हो ना, ये पुराना टायर है, इसको रद्दी हो गया, इसको कचरे में फेंक दो, अनसर्विसेबल हो गया, डिस्पोज ऑफ करो, तो वेस्ट मैनेजमेंट में चला गया यह।
रद्दी हो गया,
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आईएसआई ने इसको सलटाया। मेरा फिर मैं रिपीट करता हूँ, जो लेवल ऑफ, जितने टीयर्स ऑफ प्रोटेक्शन इसको हैं उसके अंदर घुस के, अच्छा कोई खीर में कोलता जहर मिला दिया, क्या आईएसआई इतनी बेवकूफ़ है कि फूड टेस्टिंग नहीं करती होगी? जब हम सेकेंड लेफ्टिनेंट थे, एक बटालियन में इन्फेंट्री अटैचमेंट कर रहे थे, वहाँ हम लोग के पास एक प्लेट था, उसमें खाना रखो, यदि जहर होगा तो उसका रंग बदल जाता था। ये फैक्ट है, एक प्लेट है, यूनिट का नाम है फर्स्ट गार्ड्स, फिरोजपुर, 1973। मैं स्टॉक टेकिंग कर रहा था, मुझे बताया गया ये कहानी है। तो आईएसआई इतनी बेवकूफ़ है, ऐसा कुछ फूड टेस्टिंग नहीं कर सकती है उसको खाना देने से पहले। तो ये जहर का थियरी तो पता नहीं है, और यदि हुआ है तो काबिल तारीफ है फ्रेंड्स ऑफ इंडिया का जो उन्होंने कर दिया।
अब ये बताइए कि अगर वो जीवित है, हॉस्पिटल के अंदर है, तो कब तक ये बाहर आ पाएगा या ये कंफर्मेशन मिल पाएगा? क्योंकि अब तो समय इतना ज़्यादा बीत रहा है, उसके जिंदा होने के चांसेस भी बड़े कम लग रहे हैं।
मुझे लगता है ये मेरी अपनी वॉर गेमिंग ये है, मेंटल अप्रिसिएशन की, मेरे को लगता है कि 4 जून से पहले वो बाहर नहीं आएगा।
चार जून के पहले क्यों ऐसा?
चार, क्योंकि ये वो इस्तेमाल कर रहा है हिंदुस्तान के मुसलमानों को प्रभावित करने के लिए इलेक्शन 2024 का, कि मोदी जी के खिलाफ वोट करो, देखो हम लोग जिसको सपोर्ट करते हैं हाफिज सईद, तो उसको मार दिया रॉ ने। तो ये लेकिन उसका उल्टा पड़ रहा है, वो इस एम से किया कर रहा है, उसका उल्टा असर पड़ रहा है। जब आवाम को, देश को पता चल जाए कि मोदी जी ने हाफिज सईद को सलटा दिया, घुस के मारा है, तो उनके प्लस साइड में जाएगा, उनके फेवर में जाएगा, उनके फेवर में जाएगा कि भाई एक ही आदमी है जो है हिंदुस्तान को बचा सकता है आतंकवाद से, वो है Modi ji, vote for him.
घुस के मारा है, बिल्कुल प्लस साइड में जाएगा। दूसरा इसका एक एंगल ये भी है कि क्या कोई इस तरह की साजिश रची जा रही है कि हिंदुस्तान को बदनाम करने के लिए, जिस तरह से गार्जियन ने स्टोरी की कि हिंदुस्तान वाले जो है दूसरे देश में सोवरेंटी को ख़त्म करके वो अंदर जा कर के लोगों को मार रहे हैं, ये एक प्रोपेगेंडा हिंदुस्तान के खिलाफ स्टार्ट किया गया। हालांकि उसका असर उल्टा हुआ। जैसे ही वो गार्जियन के अंदर वो आर्टिकल आया, हिंदुस्तान में बीजेपी के लीडर्स जो है घुस के मारते हैं, घुस के मार, वो एक अलग तरीके का जो है वो माहौल बन गया। तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि वो उस पर्पस की वजह से ही ये लोग ये कह रहे हैं कि भाई फ्रेंड्स ऑफ इंडिया ने जो है ये सारा काम कर दिया,
पहला चीज़ आते हैं सॉवरेंटी पे। कहाँ गया था सॉवरेंटी जब सद्दाम हुसैन को मारा अमेरिका ने? कहाँ गया था कर्नल गद्दाफी को आपने हटा दिया डब्ल्यू एम डी करके, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है इसलिए हटा दो उसको। कुछ था ही नहीं, जमीन पे मिला ही नहीं। बाद में एडमिट किया अमेरिका ने कि हम लोग गलत थे, गलत थे, आपने तो एक मत मारा, तो कहाँ गया सॉवरेंटी?
OsamaBinLaden को घुस के मारा।
ओबा, ओबामा ने, प्रेसिडेंट ओबामा ने कितने मुस्लिम कंट्री पे सात आठ पे कितने मिसाइल्स दागे, कहाँ गया सॉवरेंटी? मतलब हमको याद है अपने गांव में कहावत होता था कि पंडित जी बोले पत्नी को कि कुछ कोई टमाटर या कोई सब्जी नहीं बनाई, अब करेला ने बनाई, तो बोली कि नहीं नहीं अभी सावन चल रहा है, अभी तो बोले थे लेक्चर में कि सावन में करेला नहीं खाते। बोला देवी यदि वो खाएंगे तो हमें नहीं मिलेगा, मैं तो उनको उनको बोला कि वो नहीं खाए ताकि तुमको मिले। हम करें तो सब पाप नहीं है, तुम कुछ भी करो तो पाप है। सॉवरेंटी तुम्हारा तुम्हारा कोई मापदंड नहीं है, तुम सॉवरेंटी का सब दरवाजा तोड़ते हो, हिंदुस्तान कोई नहीं तोड़ता है तो उस पर उंगली उठाते हो। सवाल ये पैदा होता है, हिंदुस्तान सॉवरेंटी में इतना विश्वास करता है कि यही एक देश है विश्व में जिसने किसी और देश पर अटैक नहीं किया, किसी देश पर अटैक, हाँ अटैक किया तो अपने आप को डिफेंड किया। एक उदाहरण विश्व दे दे कि हिंदुस्तान ने अटैक किया किसी देश पे, पाकिस्तान ने हम पर अटैक किया, चीन ने हम पर अटैक किया,
और शायद इसलिए भारत की सरकार ने कह दिया कि भाई हमें कोई लेना देना नहीं इससे।
कोई लेना देना नहीं। दूसरी बात यह है कि अब लोग कह रहे हैं कि अब तो मोदी जी एडमिट कर रहे हैं। देखो, एक होता है स्ट्रेटेजिक मैसेजिंग कि हमारा पोजीशन क्या है। पोजीशन ये है कि तुम हमको छेड़ोगे तो हम छेड़ेंगे, तुम हमको तबाह करने की कोशिश करोगे तो हम रिटेलिएट करेंगे, ये मैसेज है। लेकिन रिटेलिएट किए हैं कि नहीं किए हैं इसका प्रूफ क्या है, दिखाओ। हम तुमको धमकी दे रहे हैं, हम तुमको डरा रहे हैं, तुम डर के बोलते हो कि नहीं नहीं हिंदुस्तान का हाथ है। दैट इज योर चॉइस, वो तुम्हारा एक्सप्लेनेशन, तुम्हारा परसेप्शन, तुम्हारी सोच है, इसमें हमको कोई लेना देना नहीं है। इसीलिए लोग मोदी जी को कोट कर, राजनाथ सिंह जी भी नहीं कहा, माननीय रक्षा मंत्री जी ने, जयशंकर जी ने भी, फॉरेन मिनिस्टर ने कहा, तो इसको कोट कर सकते हैं लोग, करते रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। देखो, बिहार में कहावत है, हाथी चले बदा बाजार तो कुत्ता भूके हजार।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने डिटेल में पूरी जानकारी दी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।